हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। रेल एडवेंचर यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको भागलपुर से दुमका और बाराहाट से बांका सिंगल रेल लाइन सेक्शन का विद्युतीकरण कार्य जो शुरू हो गया है, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने के पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि रेलवे से जुड़ी जानकारी, लेटेस्ट अपडेट और नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, भागलपुर से लेके दुमका 116 किलोमीटर सेक्शन और दुमका से आगे रामपुर हाट चौंसठ किलोमीटर सेक्शन पे विद्युतीकरण कार्य प्रारंभ हो चुका है। साथ ही दोस्तों, बाराहाट से लेकर बांका के बीच में 16 किलोमीटर सेक्शन पे भी विद्युतीकरण कार्य प्रारंभ हो चुका है। दोस्तों, ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। दोस्तों, सबसे पहले भागलपुर से जमालपुर होते हुए क्यूल रेलखंड का विद्युतीकरण पूरा कराया गया, फिर भागलपुर से कहलगांव होते हुए साहिबगंज रेलखंड का विद्युतीकरण पूरा कराया गया। अब जब ये दो सेक्शंस का विद्युतीकरण पूरा हो चुका है तो दोस्तों अगला जो सबसे महत्वपूर्ण सेक्शन बचा है वो भागलपुर से दुमका और बांका का सेक्शन बचा था। दोस्तों, इस पे भी दोस्तों अब कार्य प्रारंभ हो चुका है। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है हम सभी लोगों के लिए। दोस्तों, फिलहाल इस लाइन का जो कई सालों से सिर्फ सिंगल लाइन है और काफ़ी ज़्यादा वंचित लाइन थी दोस्तों, इस पर कोई ध्यान नहीं दिया जाता था। पर दोस्तों, जब इस लाइन को पहले हसडिया तक जोड़ा गया मंदार हिल के आगे, फिर हसडिया से आगे दुमका जोड़ा गया और दुमका से आगे अब रामपुर हाट जोड़ा गया, तो दोस्तों ये शॉर्ट लाइन भी बन गई है हावड़ा जाने के लिए। पहले हावड़ा जाने के लिए सिर्फ साहिबगंज होते हुए रामपुर हाट जाने का रूट था। तो दोस्तों वो साहिबगंज जाने के जो होके जो रूट रामपुर हाट जाता था और आगे हावड़ा, तो उसमें दोस्तों 207 किलोमीटर उसकी दूरी थी रामपुर हाट तक। पर दोस्तों ये जो दुमका होके रामपुर हाट जाने की जो रूट है इसकी है दोस्तों 180 किलोमीटर। तो दोस्तों 27 किलोमीटर की दूरी कम हो जाती है अगर ट्रेन दुमका होकर जाए तो। तो दोस्तों पर पुराने रेल लाइन होने के कारण और दोस्तों विद्युतीकरण नहीं होने के कारण दोस्तों ट्रेनों की गति काफ़ी कम रहती है। दोस्तों कम दूरी होने के बावजूद भी जो ट्रेन वाया दुमका जाती है जैसे कवि गुरु एक्सप्रेस, इसे जाने में सात घंटे लगभग लग जाते हैं और जो ट्रेन वाया साहिबगंज होकर रामपुर हाट जाती है उसे सिर्फ साढ़े चार घंटे लगते हैं। तो दोस्तों यहाँ सिर्फ कम दूरी होने से ट्रेनों को कोई फ़ायदा नहीं हो रहा था दोस्तों। और साथ में दोस्तों ये शॉर्ट लाइन होने के कारण और गुड्स ट्रेन को यहाँ से काफ़ी मात्रा में काफ़ी सालों से इधर से ट्रांसपोर्ट कराया जा रहा है, तो गुड्स ट्रेनों के लिहाज से भी रेलवे को काफ़ी फ़ायदा हो रहा था दोस्तों। अगर मंदार हिल और मंदारिल दुमका होते हुए ट्रेन जा रही थी। तो इसीलिए ये डिसाइड किया गया कि इस रूट को भी जल्द से जल्द विद्युतीकृत कराया जाए ताकि जो गाड़ियां इधर से क्रॉस हो वो काफ़ी तेज़ी से अपने गंतव्य तक पहुंच सकें, जिससे सही मायने में जो 27 किलोमीटर की दूरी कम हुई है उसका फ़ायदा हो सके और लोगों तक भी तेज़ गति से ट्रेन के पहुंचने से उनके भी आने जाने के समय में बचत हो सके। तो दोस्तों रेलवे के द्वारा उठाया गया बहुत ही अच्छा कदम है और उम्मीद है कि एक साल के अंदर 116 किलोमीटर का सेक्शन जो है दुमका तक और जो मालदा डिवीज़न के अंदर आता है, और दोस्तों दुमका से लेकर जो आगे सेक्शन है रामपुर हाट का, ये सेक्शन आता है हावड़ा डिवीज़न के अंदर, ये दोनों सेक्शन पे पैरेलली काम दोनों साइड से स्टार्ट हो गया है। और बहुत अभी फ़िलहाल तो दोस्तों होल्स करने का आ, काम चल रहा है। जैसे ही होल्स का काम हो जाता है इसके बाद मास्ट इरेक्शन किया जाएगा और मास्ट इरेक्शन के बाद धीरे धीरे वायरिंग का काम शुरू किया जाएगा। तो दोस्तों ये सारे कार्य को कंप्लीट करने में लगभग एक साल का तो समय लग ही जाएगा। दोस्तों विद्युतीकरण का काम छः स्टेज में कराया जा रहा है। पहले स्टेज का काम फिलहाल जो हो रहा है काफ़ी तेज़ी से फाउंडेशन का काम कराया जा रहा है। इसके बाद मास्ट इरेक्शन का काम सेकेंड स्टेप होगा। थर्ड स्टेप में इसकी वायरिंग की जाएगी। चौथे स्टेप में वायरिंग को एडजस्टमेंट किया जाएगा। पाँचवें स्टेप में इसकी सारी एडजस्टमेंट की जाएगी और लास्ट स्टेप दोस्तों इसकी सीआरएस इंस्पेक्शन करा के इस सेक्शन को पैसेंजर सर्विसेज के लिए खोल दिया जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये सारा काम समय रहते करा लिया जाएगा। और ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और रेलवे से जुड़ी कोई भी जानकारी अगर आप जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप मुझे ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी ट्विटर आईडी है भागलपुर रेल। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।